नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान PARIKSHA PLUS में। मैं आलोक शुक्ला आज आप सभी के लिए यहाँ पे, जैसा कि आपका अभी अधीनस्थ के द्वारा lower के मेंस का पेपर वन और पेपर टू दोनों आज के डेट में करवा लिया गया है। और अभी सबसे बड़ी बात है कि बच्चों के दिमाग में वहाँ की स्थिति बनी हुई है कि आखिर कौन सा आंसर सही है, उसकी आंसर की क्या होगी, और अगर आ, कुछ क्वेश्चंस गलत भी हुए हैं तो किस दावे के साथ वो क्वेश्चन गलत है, किस आधार पे गलत है, इन सभी चीज़ों की जिक्र और मैं पूरा सोल्यूशन लेके आपके लिए लेके आया हूँ। मैं बता दूं कि पूरा मैं आपको केवल मैथ्स का यहाँ पे सॉल्यूशन करवाऊंगा और जो आंसर की है पूरे के पूरे पेपर की, पेपर वन की मैंने उसका आंसर की करवा दिया था, उसका मैंने उसी वीडियो में आप देख सकते हैं, इस वीडियो के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी होगी, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। सिमिलरली इसका कंप्लीट आंसर की का पी डी एफ बनवा के टेलीग्राम वगैरह पे दे दिया गया है, साथ में ही आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अधीनस्थ अपने आदतों से मजबूर पिछली बार की तरह जैसा हमेशा वो करते आया है फिर से वही किया। सिलेबस का उसका कुछ तरीका नहीं होता है, जहां पे पेपर वन में सिलेबस के हिसाब से चला, वहीं पे पेपर टू में पूरा मनमानी किया है। पेपर वन में देखा जाए तो अर्थमेटिक का कुछ पार्ट, परसेंटेज और प्रॉफिट लॉस का एक दो क्वेश्चन उसने रीजनिंग में डाल दिया जो कि गलत हुआ। पेपर टू में देखा जाए तो अरिथमेटिक कंप्लीटली गायब कर दिया है, कुछ ही टॉपिक जैसे नंबर सिस्टम ले लिया जाए या फिर आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले लिया जाए या फिर ट्रिग्नोमेट्री ले लिया जाए या फिर ए पी जी पी ले लिया जाए या कुछ और ऐसे पार्ट हैं ज्योमेट्री में जिसमें वृत्त और ट्रायंगल, इन सभी से केवल पूछ लिया। हालांकि मैंने सारी क्लासेस आपको बहुत अच्छे से दी थी और जो बच्चा मेरी नंबर सिस्टम या ट्रायंगल इन सब की क्लास किया होगा वो एक एक क्वेश्चन बहुत विधिवत करके आया होगा, वो चाहे सिमिलरिटी की बात हो चाहे जो हो। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि तीन से चार क्वेश्चन आयोग के द्वारा फिर से गलत किए गए हैं। मैथ्स और साइंस के संभाग में पचहत्तर क्वेश्चन में चालीस साइंस थे, पैंतीस मैथ्स से, पैंतीस में भी चार क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो बच्चे का कॉन्फिडेंस डाउन होता है, क्योंकि मैथ्स समय ले जाता है पेपर में और वो उसका टेम्परामेंट बिगाड़ देता है, जो मैं हमेशा आपसे बोलता रहता हूँ। फिलहाल देर न करते हुए हम लोग इसके सॉल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद है कि आपका इससे बहुत हद तक जो ऊहापोह की स्थिति है वो दिमाग को शांत करेगी। पहला प्रश्न यह है कि एक त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी और ए सी के मध्य बिंदु क्रमशः डी और ई हैं और बी सी बराबर दस सेंटीमीटर है। एक त्रिभुज ए बी सी बोल रहा है, ये त्रिभुज है, ए है, बी है और सी है, इसका मध्य बिंदु बोल रहा है, मध्य बिंदु डी और ई है, यहाँ पे डी है और यहाँ पे ई है और ये इसे मिलाना पड़ेगा ही पड़ेगा। अब क्या बोल रहा है कि बी सी बराबर दस है, बी सी बराबर दस है और बोल रहा है यदि डी ई बी सी के लंबवत है, लंबवत बोल दिया है कि डी ई बी सी के लंबवत है, जबकि अगर दो मिड पॉइंट को हम रखेंगे तो कभी भी ये लाइन अगर मिलाएंगे तो इसके लंबवत नहीं आएगी, जबकि पैरेलल आएगी, समानांतर आएगी। पता नहीं आयोग के दिमाग में क्या आया है कि उसने यहाँ पे क्या बोला है, लंबवत बोला है, जो कि सरासर गलत है, ठीक है ना। उसने वहां पे, मैंने सोचा कि हो सकता है हिंदी में गलत करके इंग्लिश में सही किया हो, लेकिन यहाँ पे भी उसने परपेंडिकुलर लिख दिया है जबकि पैरेलल होना चाहिए। फिर भी हम समझते हैं कि आयोग बच्चा है और हम ज़्यादा समझदार हैं, हम इसे लगाते हैं। तो अगर ऐसा कुछ भी होता है तो ट्रायंगल ए डी ई, जो ट्रायंगल ए डी ई बनेगा आपका, हाँ ट्रायंगल ए डी ई जो होगा यहाँ पे ये सिमिलर होगा किसके, ट्रायंगल ए बी सी के। और जब सिमिलरिटी लगेगी तो हमेशा जो डी ई होता है वो हाफ ऑफ बी सी होता है, यानी कि अगर बी सी दस है तो दस बटे दो यानी कि पाँच हो जाएगा। तो इस अनुसार इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा, पाँच, इसका सही जवाब आएगा, डी विकल्प एकदम सही होगा। दूसरा प्रश्न यहाँ पे अगर हम देख लें, बोल रहा है कि एक त्रिभुज, यदि त्रिभुज ए बी सी और डी एफ समरूप हैं, वो पहले से ही ट्रायंगल की सिमिलरिटी पे मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए थे, मैंने बहुत डिटेल कॉन्सेप्ट आपको इसको समझाया था, जो आपने अगर ट्रायंगल वाला चैप्टर क्लास किया होगा तो। तो यदि त्रिभुज ए बी सी और डी एफ समरूप हैं और ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, डी बराबर, इसने इस प्रश्न में भी गलती की है, मैं बताता हूँ कहाँ पे गलती की है। बोले कि त्रिभुज है ए बी सी है, हाँ दो त्रिभुज है, एक आपका त्रिभुज ए बी सी है और अगर आप नामकरण उसका ए बी सी ऐसे करते हो तो दूसरा जो त्रिभुज होगा, जब आप समरूपता लेके चलते हो तो बहुत सावधानी रखनी पड़ती है। डी ई एफ बोला है तो डी यहां रखोगे, ई यहां रखोगे, एफ यहां रखोगे, और ये दोनों आपस में है सिमिलर। बोल रहा है कि ए बी बराबर पाँच है, ये बराबर पाँच दे रहा है, उसके बाद डी ई बराबर दस है, इसे बराबर दस दे रहा है, फिर बोल रहा है कि ई एफ बराबर बारह है, इसे बारह बता रहा है, और एफ डी बराबर चौदह है, इसे चौदह बता रहा है। बोले त्रिभुज का परिमाप क्या है। अब किस त्रिभुज का परिमाप ये पता ही नहीं है, इस त्रिभुज का परिमाप के इस त्रिभुज का परिमाप। हालांकि विकल्प में अच्छा हुआ कि उसने छत्तीस उत्तर नहीं दिया, क्यों? क्योंकि अगर इसका परिमाप निकालोगे तो दस, चौदह और बारह निकालोगे, छब्बीस दस छत्तीस होगा, इसका परिमाप आएगा छत्तीस, लेकिन छत्तीस विकल्प में नहीं दिया था, तो इस कारण से हम समझ जाएंगे कि क्या होगा कि इसका पूछ रहा है। और अगर इसका पूछ रहा है क्योंकि वो समरूपता दिया हुआ है तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि इसी का पूछेगा। तो जो अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होती हैं तो इनका जो पेरीमीटर होगा और इसका जो पेरीमीटर होगा वो क्या होगा, समरूपता के हिसाब से होगा। अब समरूपता क्या कहता है कि ये भुजा ये भुजा में क्या समरूपता है भाई, अगर हम A B upon D E करेंगे तो पांच बटे दस आएगा, यानी कि एक बटे दो आएगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये वाला ट्रायंगल है, इसका हाफ है, तो जो पेरीमीटर भी होगा इसका परिमाप भी होगा इसका आधा होगा। ये छत्तीस है तो इसका कितना हो जाएगा, छत्तीस बटे दो अट्ठारह, यानी कि इसका क्या हो जाएगा अट्ठारह सही विकल्प हो जाएगा। बी विकल्प एकदम क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तीसरा हम लोग देख लेते हैं, बोल रहा है कि यदि A into tan thirty into sine forty five is equal to cos thirty into tan forty five है तो ए कितना है। ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें दिमाग लगाने की ज्यादा जरूरत नहीं थी। ए है टेन थर्टी का मान वन अपॉन रूट थ्री होता है और उसके बाद साइन फोर्टी फाइव का मान वन अपॉन रूट टू होता है, इसे बराबर कर दिया है, माइनस कर दिया है, है ना, ये रूट टू माइनस क्या कर दिया है कॉस थर्टी, कॉस थर्टी का मान कितना हो जाएगा रूट थ्री अपॉन टू हो जाएगा, और उसके बाद टेन फोर्टी फाइव का मान वन हो जाएगा। इसे अगर हम मिलाएं, नहीं इक्वल ही है, ये बीच में इक्वल ही है, क्या हो जाएगा, इक्वल ही है। तो यहाँ पे अगर हम कहें तो ये रूट थ्री इधर जाएगा थ्री हो जाएगा और रूट टू इधर कट करके रूट टू कर देगा, यानी कि थ्री अपॉन रूट टू क्या आ जाएगा, ए का उत्तर आ जाएगा। ये हो जाएगा आपका उत्तर ए बराबर तीन बटे रूट टू, यानी कि विकल्प डी जो है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चौथा अगर हम देख लें यहाँ पे तो बोल रहा है कि एक्स वाई समतल में एक एक्स वाई कोई प्लेन है, पी और क्यू ऐसे बिंदु हैं जिनके निर्देशांक क्रमशः दो शून्य और पाँच कॉमा चार हैं। उस वृत्त के क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान क्या होगा जिसकी त्रिज्या पी क्यू है। तो इसमें कुछ करना नहीं था, एक्स वाई दिया हुआ था, एक्स वाई बराबर ये पी क्यू है और पी क्यू का यहाँ पे दो कॉमा जीरो है, यहाँ पे क्या है पाँच कॉमा चार है। ये बोला है ये आर के बराबर है, उस वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, और अगर त्रिज्या के बराबर है तो आर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे x two minus x one यानी कि पाँच माइनस दो का स्क्वायर हो जाएगा, plus y two minus y one यानी कि चार माइनस शून्य का स्क्वायर हो जाएगा। अगर आप देखो तो ये तीन का स्क्वायर लिखा है, ये दो चार का स्क्वायर लिखा है, और तीन और चार पाइथागोरस ट्रिपलेट बनाते हैं, यानी आर के बराबर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा पाँच। और अगर आर पाँच हो जाएगा तो इसका क्षेत्रफल पूछा है तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, यानी पाई इंटू पाँच गुणे पाँच यानी कि क्या हो जाएगा पच्चीस पाई आपका उत्तर आ जाएगा, यानी कि विकल्प सी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विकल्प सी सही हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, हाँ यहाँ पे देख लें, बोल रहा है प्रश्न संख्या पांच को देख लेते हैं। अच्छा यहाँ पे साइंस आपकी शुरुआत हो गई है, तो मेरे ख्याल से आगे आपकी साइंस चलेगी, फिर हम लोग मैथ्स को देखते हैं कहाँ पे आएगा। ये भी आपका साइंस का पेज है, साइंस में अभी नहीं करवा रहा हूँ आपका आंसर की मैं लगा दिया हूँ, केवल मैथ्स के सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि बच्चों को वहीं पर समस्या है। ये मैंने उसका सॉल्यूशन भी पीडीएफ इसी पीडीएफ में अटैच कर दिया है, है ना, तो जो भी इसे डाउनलोड करना चाहें डिस्क्रिप्शन लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। ये मेरे खुद के सॉल्यूशन है, मैंने खुद इसे सॉल्व करके आपको लेके आया हूँ, लेकिन फिर भी मैं सोचा ऑनलाइन आपको यहाँ पे सॉल्व करवा दूँ वीडियो के माध्यम से, क्योंकि वीडियो के माध्यम से कई बार चीज़ें ज़्यादा समझ में आती हैं। पूछा है which of the following is a prime number. Prime number इनमें से कौन सी अभाज्य संख्या है। मैंने आपको प्राइम नंबर बहुत विधिवत पढ़ाया था नंबर सिस्टम में, करीबन पंद्रह क्लासेस मैंने केवल आपको नंबर सिस्टम का दिया था, और बहुत जितने मैंने कॉन्सेप्ट बताए थे उन सभी कॉन्सेप्ट से एक एक क्वेश्चन पूछा गया है। मुझे भी इस बात की बहुत खुशी हुई कि जो मैं पढ़ाया एग्जैक्टली वैसा आ गया। हालांकि इसने बहुत पेचीदा किया, चार पांच टॉपिक से पूरा मैथ बना देना बेकार होता है, मेरी पूरी मेहनत बेकार हो गई। मैं अरिथमेटिक पढ़ाते पढ़ाते मर गया, वहां से पूछा ही नहीं, आप भी पढ़ते पढ़ते मर गए, खैर छोड़ो। यहाँ पे अल्टीमेटली ये होना चाहिए कि पेपर आपका अच्छा होना चाहिए। बोले कौन सा प्राइम नहीं है, तो अड़तालीस भैया दो से विभाजित है, पैंसठ तेरह पच्चीस पैंसठ है, उनतालीस तेरह उनतालीस है, इकहत्तर यहाँ पे क्या है, इकहत्तर प्राइम है, बाकी सभी प्राइम नहीं है। इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। इसमें बोला किसी पूर्णांक x के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक का रूप होता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इसको मैंने आपको बताया भी था। बच्चे जनरली क्या होता है कि x plus one लगा देते हैं, जो कि गलत है। बोले x कोई भी इंटीजर है, सपोज करो x बराबर अगर टू मानोगे तो टू प्लस वन बराबर आपका थ्री आ जाएगा, बोलोगे हाँ ये विषम है, यानी कि x plus one satisfy करेगा, लेकिन हर जगह सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि अगर x बराबर तीन लो लोगे तो तीन प्लस एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, जो विषम नहीं देगा, है ना, क्या देगा, विषम नहीं देगा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा। अब x कुछ भी रखो, x बराबर एक रखोगे तो तीन, x बराबर दो रखोगे तो दो दूनी चार एक पाँच, और हर रूप में क्या आएगा, ऑड ही आएगा। तो इसका सटीक उत्तर क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा। पैंतालीस वाले का क्या हो जाएगा, विकल्प ए सही हो जाएगा। छियालीस देख लेते हैं। छियालीस क्या कह रहा है, बोल रहा है यदि दो धनात्मक पूर्णांक m और n को m बराबर x square y लिखा गया है, m बराबर लिख जा रहा है कि x square y है और n बराबर बोल रहा है कि x cube y cube है, हाँ x cube y cube है, यही लिख रहा है। बोले दोनों का मासा क्या है और x एवं y अभाज्य संख्याएं हैं, ये भी बोल दिया कि ये क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, तो और हमारा काम आसान हो गया। बोले m और n का महत्तम समापवर्तक मतलब एच सी एफ क्या है, तो जब भी मैंने आपको ऐसे क्वेश्चन कराया भी था, एच सी एफ क्या होगा, जो मिनिमम डिग्री वाला होगा। यहां से आप एक्स स्क्वायर उठा लो और यहीं से आपका y आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर वाई ही आपका क्या हो जाएगा, महत्तम समापवर्तक हो जाएगा, विकल्प डी आपका सही हो जाएगा। सैंतालीस आपका क्या है, साइंस का क्वेश्चन है, हालांकि इसका उत्तर फायर एक्सटिंग्विशर ही था। खैर अड़तालीस हम लोग देख लेते हैं। अड़तालीस में कह रहा है यदि दो धनात्मक पूर्णांक x और y को x is equal to m square n cube और y is equal to m की पावर फोर एन स्क्वायर, क्या बोल रहा है कि जो x बराबर है वो m square n cube है और जो y बराबर है वो बोल रहा है कि m की पावर फोर और n की पावर टू है। अभी ये सिंपल दोनों क्वेश्चन सेम है, बस x और m को रिप्लेस कर दिया है। इस बार इसका लासा निकालना है, तो जब लासा निकालना होता है तो मैक्सिमम डिग्री ले लेते हैं। m की मैक्सिमम डिग्री कितनी है, फोर है, n की मैक्सिमम डिग्री कितनी है, तीन है, तो m four और n three हो जाएगा, यानी कि विकल्प बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उनचास देख लेते हैं, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो दस से पंद्रह तक दोनों को छोड़कर सभी संख्याओं से विभाज्य है। अभी ये प्रश्न बिल्कुल गलत है, प्रश्न सही है, इसके विकल्प सारे गलत हैं। क्यों? क्योंकि बोल रहा है दस से पंद्रह के बीच की सारी संख्याएं और दस और पंद्रह को वो छोड़ रहा है, यानी कि क्या होगा, ग्यारह होगा, बारह होगा और तेरह होगा और चौदह होगा, ये चार संख्याएं होंगी। और बोला एक ऐसी संख्या जो किससे विभाजित हो, जो ग्यारह से भी विभाजित हो, बारह से भी हो, तेरह से भी हो, चौदह से भी हो। कहने का मतलब n जो है ग्यारह बारह तेरह चौदह का लासा होगा, और अगर ग्यारह बारह तेरह चौदह का लासा देंगे तो ग्यारह और तेरह दोनों प्राइम है, एक सौ तैंतालीस तो यही दे देगा, और बारह और चौदह में सात छह बयालीस दूना चौरासी हो जाएगा, और अगर चौरासी को तिरासी से करोगे तो चार त्रिक बारह, अंतिम में दो आना चाहिए, किसी भी विकल्प में दो नहीं था, यानी कि ये ये किसी के एंगल पे चारों ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है। तो ये जो आपका प्रश्न है, ये प्रश्न क्या है, गलत पूछ लिया गया है। उनचासवां प्रश्न जो है इसका कोई भी विकल्प सही नहीं है, इसे आंसर की में स्टार बना के दिया गया है। आप इस पे क्लेम भी कर सकते हो, आप इसको कुछ भी लगाए होगे, ये उत्तर आपका फ्री है, आपसे लगा चाहे नहीं लगा, ये आपकी झोली में है, इतना मान के चलो। उसके बाद प्रश्न संख्या पचास देख लें।
बोले पाँच सौ तेरह और ग्यारह सौ चौंतीस का लघुत्तम समापवर्त क्या है, लासा पूछ रहा है। अभी मुझे ये भी गलत लग रहा है, क्यों गलत लग रहा है, और हम लोग बिल्कुल बेसिक मेथड से इसका लासा निकाल के देख लें तो आपको खुद समझ में आ जाएगा। अगर पाँच सौ तेरह, हाँ अगर पाँच सौ तेरह और किसकी बात कर रहे हैं, ग्यारह सौ चौंतीस का लासा निकाला जाएगा, हम दो से ही स्टार्ट कर लें तो ये दो कटेगा नहीं, पाँच सौ तेरह हो जाएगा, दो पंचे दस, दो छक बारह, दो सते चौदह, पाँच सौ सड़सठ आएगा। तीन से देख लें तो तीन सत्रह तीन इक्यावन और तीन एक सौ इकहत्तर आएगा, तीन इक्कम तीन, छब्बीस तीन अठे चौबीस, सत्ताईस तीन नौ सतासी सत्ताईस, ये हो जाएगा एक सौ नवासी। फिर हम अगर तीन से कर लें तो तीन पचे पंद्रह, इक्कीस तीन सते इक्कीस, तीन छह अट्ठारह, तीन त्रिका नौ। फिर अगर हम करें तो यहाँ पे कितना तीन से चले जाए तो यहाँ पे जाएगा तीन इक्कम तीन, तीन नौ सत्ताईस, और यहाँ पे तीन दूनी छह, तीन इक्कम तीन, यहाँ पे क्या बचे उन्नीस, उन्नीस एक प्राइम नंबर आ गया है और उसके बाद ये एक आ जाएगा इक्कीस, तो हमें इक्कीस से कटना ही पड़ेगा, यानी कि इसका उत्तर आएगा इक्कीस गुणे उन्नीस गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे दो। सिंपल सा सोचो, अगर आप केवल यूनिट डिजिट डिवाइड करो तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, सात दूनी चौ सात दूनी चौदह, चार नौ चौक छत्तीस, छः छः कम छः, लास्ट में छः आना चाहिए। किसी भी यूनिट डिजिट पे छः नहीं है, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, इसका लासा कुछ और आएगा। ये भी प्रश्न हमारा गलत है, तो लगातार उनचास पचास उसने गलत दिया है और ये आपके झोली में फ्री के अंक आएंगे। उसके बाद उसने क्या दिया है, उसके बाद बोला है प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ चौवन, चौवन के अभाज्य गुणनखंड बताओ क्या होंगे, चौवन के अभाज्य गुणनखंड। तो ये तो बहुत ही आसान पूछ लिया। हाँ, अभी चौवन को तोड़ा जाए तो सीधा हम बोल सकते हैं कि अट्ठारह तिहाई चौवन हो जाएगा, ऐसे बोल सकते हो, अट्ठारह तिहाई चौवन हो जाएगा, ये दो गुणे नौ गुणे तीन हो जाएगा, यानी टू इंटू थ्री की पावर क्यूब हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री की पावर क्यूब, विकल्प डी आपका सही हो जाएगा। बावन को देख लें, जब एक धनात्मक पूर्णांक p को टू से विभाजित किया जाता है तब शेष r क्या है। किसी भी संख्या को मैंने बहुत अच्छे से आपको रिमाइंडर कॉन्सेप्ट में बताया था, ग्रुपिंग बताया था। p को जिस नंबर से डिवाइड करते हैं उससे एक कम तक हमें शेष मिलता है, मतलब दो से डिवाइड करेंगे तो जीरो या एक मिलेगा, इसके अतिरिक्त हमें नहीं मिलेगा क्योंकि फिर से वो ग्रुप बना लेगा। तो इसका विकल्प ए सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं प्रश्न संख्या तिरपन क्या होगा। तिरपन में क्या बोल रहा है कि किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांक पी और क्यू के लिए महत्तम समापवर्तक गुणे लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा। मतलब अगर पी और क्यू दो नंबर हैं तो इनके बीच का एल सी एम और इनके बीच का एच सी एफ का गुणा किया जाए तो पी इंटू क्यू मिलता है, यानी कि पी क्यू सी विकल्प इसका सही हो जाएगा। चौवन बोल रहा है यदि m और n पूर्णांक हैं और m upon n के रूप में निरूपित किए जाते हैं तो यह है। ये प्रश्न भी कहीं ना कहीं आप इसे क्लेम कर सकते हो, जिनके गलत हो गए हैं वो क्लेम जरूर कर देना, इसका भी फ्री उत्तर मिल जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि बोल रहा है m और n दोनों पूर्णांक हैं, चलो m भी इंटीजर है और n भी इंटीजर है, ये भी इंटीजर से बिलोंग कर रहा है, ये भी इंटीजर से बिलोंग कर रहा है। M upon n करेंगे तो क्या जरूरी है कि वो इंटीजर है? जरूरी नहीं, पहली बात। दूसरी बात, अगर m upon n है, दोनों इंटीजर है, तो ये तो रेशनल होगा ही।
ये रेशनल तो होगा ही, लेकिन रेशनल होने के लिए p by Q के फॉर्म में तो होना चाहिए, q not is equal to zero होना चाहिए, यानी यहाँ पे n not is equal to zero होना चाहिए। लेकिन कहीं भी ऐसा नहीं दिया है कि n not is equal to zero है। n को उसने बोल दिया पूर्णांक, पूर्णांक में तो शून्य भी आता है, जीरो भी पूर्णांक है। अब आप सोच लो कि अगर n zero होता तो m upon zero तो इनफाइनाइट होता, not define हो जाता, तो हम रेशनल इरेशनल की बात ही नहीं कर पाते। इस कारण से अगर किसी बच्चे का ये गलत हुआ है तो क्लेम कर सकता है, यहाँ पे उसे फ्री के नंबर मिल जाएंगे, फ्री के नंबर मिल जाएंगे। लेकिन फिर भी अगर आयोग अपने आप जिद्द पे आ गया तो इसका उत्तर परिमेय संख्या होगा, लेकिन सटीक नहीं है। गणित बुरा मान जाएगी, गणित नहीं मानेगी कि ये परिमेय हर कंडीशन में बनेगा, ठीक है, तभी बनेगा जब n not is equal to zero हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पचपन पे देखते हैं। एक परिमेय और अपरिमेय संख्या का योग हमेशा होता है। अब इसमें भी एक उसने गलती की, देखो पता नहीं कौन पेपर सेट किया, समझ में आया, उसने कॉम्प्लेक्स नंबर लिख दिया। भाई कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है वो क्या होता है, आयोटा लेके चलता है, है ना। जैसे तीन plus I J I four, ये कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। खैर हमारा काम आसान भी कर दिया क्योंकि वहां पे आयोटा आएगा, उससे मतलब नहीं है। इसका जो सही उत्तर होगा वो हमेशा अपरिमेय होता है। थियरी भी यही कहती है, एन सी ई आर टी से सीधा उठाया हुआ प्रश्न है। अगर आप रेशनल और इरेशनल को जोड़ोगे तो सदैव इरेशनल ही मिलेगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगी। छप्पन को देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। छप्पन बोल रहा है सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है। तो भैया प्राकृतिक संख्या उन संख्याओं का समूह होता है जो एक से शुरुआत होते हैं, काउंटिंग नंबर बोलते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक सही जवाब हो जाएगा, यानी कि ए विकल्प सही हो जाएगा। ये बोल रहा है x square minus seven x plus बारह के शून्यक है, मतलब जीरोस क्या है। तो इसे अगर आप हल कर लोगे, यहीं पे मैं आपको हल कर देता हूँ, क्या हो जाएगा, इसे लिख सकते हो x square minus four x minus three x plus का बारह, है ना, यानी x x minus चार माइनस तीन का बाहर लोगे तो x minus चार x minus तीन हो जाएगा, x minus चार हो जाएगा, यानी x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू तीन कॉमा चार हो जाएगी, यानी डी विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या अट्ठावन अगर हम देख लें तो अट्ठावन क्या है, यदि द्विघात बहुपद x square plus x minus k का एक शून्य का दो हो तो k का मान कितना है। मतलब इसमें बोल दिया कि एक जो जीरो है, एक जो रूट है वो दो है, तो एफ ऑफ टू निकाल देंगे ना, ये एफ ऑफ एक्स दिया है तो एफ ऑफ टू निकाल लेंगे, ये क्या हो जाएगा, टू स्क्वायर हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा माइनस के हो जाएगा, ये बराबर शून्य हो जाएगा। तो दो दूनी चार तो छः हो जाएगा, यानी छः माइनस के बराबर जीरो, यानी के बराबर प्लस का छः आएगा, क्या आएगा, प्लस का छः आएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा। उनसठ देख लेते हैं, बोला द्विघात बहुपद जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, a x square plus b x plus c के शून्य शून्यकों अल्फा और बीटा और गुणकों के बीच का संबंध क्या है। तो अगर हम जीरोस की बात करें, अल्फा और बीटा और उसके किसके कोफिशिएंट्स की बात करें, तो अल्फा प्लस बीटा ही पूछा, alpha plus beta minus b upon a होता है, यानी कि सी विकल्प आपका सही हो जाएगा।
निम्न में से कौन सा अपरिमेय नहीं है? अगर हम बी वाले विकल्प को सॉल्व कर लेंगे, a plus b into a minus b, a square minus b square यानी ग्यारह माइनस सात क्या हो जाएगा, ये ग्यारह माइनस सात हो जाएगा तो चार हो जाएगा, चार बटे एक ये परिमेय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर हो जाएगा, परिमेय हो जाएगा। इस कारण से बी विकल्प इरेशनल नहीं है, बाकी सारे के सारे इरेशनल नंबर हैं। इकसठ हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। बोल रहा है यदि चार एक्स प्लस तीन के वाई बराबर छः है और टू एक्स प्लस छः वाई प्लस तीन बराबर जीरो है द्वारा दर्शाई गई रेखाएं समांतर है। अगर से समांतर होता है तो क्या होता है, a one upon a two, हाँ ये क्या होता है, a one upon a two is equal to b one upon b two होता है, ये ध्यान दीजिएगा। तो हम क्या बोलेंगे, चार बटे दो बराबर क्या हो जाएगा, तीन के बटे छः। तो यहां से क्या हो जाएगा, ये दो हो जाएगा और छह दूनी बारह हो जाएगा, के की वैल्यू क्या आ जाएगी, चार आ जाएगी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा, चार बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बासठ हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू क्या बोल रहा है कि समीकरण two x plus four y minus ten equal to zero minus three x minus six y plus fifteen बराबर जीरो के युग में है। मुझे ध्यान है बहुत अच्छी तरीके से कि जो मैं आपको टेस्ट सीरीज करवाया था उसमें डेमो वाले में ही मैंने तीसरा या चौथा ही प्रश्न मैंने ये डाला था और एक ही प्रश्न में मैंने उसकी व्याख्या में आपको एक्सप्लेन कर दिया था कि जितने भी ऐसे होते हैं, क्योंकि मुझे पता था कि इस पे आधारित प्रश्न पूछेगा और तीन प्रश्न केवल इस पे आधारित पूछ लिया, एक क्वेश्चन अगर वो सॉल्व कर लिए होंगे तो ये तीनों प्रश्न आपके हल हो गए होंगे। तो समीकरण two x plus four y अगर इसे देखें तो ये हो जाएगा दो बटे माइनस तीन और क्या हो जाएगा फिर चार बटे माइनस छः और क्या हो जाएगा माइनस दस बटे पंद्रह। ये सभी माइनस टू बटे तीन के बराबर हैं, ये भी माइनस टू बटे तीन और ये भी माइनस टू बटे तीन, यानी बोल सकते हो कि a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two हो गया है। Not is equal to नहीं है, क्या है, a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. और ऐसा होता है तो दोनों लाइनें ओवरलैप कर जाती हैं और असीमित हल हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, इन्फिनिटली मेनी सॉल्यूशंस, इसका उत्तर हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा। तिरसठ को देख लेते हैं, बोल रहा है six x minus three y plus ten बराबर zero, four x minus y plus नौ बराबर जीरो का हल क्या है। तो ये बहुत सिंपल सा था, six x minus three y बराबर माइनस टेन लिख लो और दूसरा क्या है आपका फोर एक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा माइनस का नाइन, इसमें तीन से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा six x minus three y बराबर माइनस दस और ये हो जाएगा बारह एक्स माइनस का तीन वाई बराबर का माइनस का सत्ताईस। दूसरे में से पहला माइनस कर दो तो तीन वाई तीन वाई कट जाएगा, यहाँ बचेगा सिक्स एक्स माइनस सत्ताईस में से दस जाएगा यानी कि प्लस का दस तो माइनस का सत्रह बचेगा, एक्स बराबर माइनस सत्रह बटे छः आएगा। तो माइनस सत्रह बटे छः कहाँ कहाँ है, ये दोनों विकल्प तो कट गए, ए और बी बचा, ए और सी बचा। एक्स की वैल्यू यहाँ पे रख दो तो छः गुणे माइनस सत्रह बटे छः माइनस तीन वाई बराबर दस आ जाएगा, इसे छः छः से कट जाएगा, सत्रह उधर जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, माइनस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा और वाई बराबर कितना हो जाएगा, हाँ y बराबर माइनस का नौ आ जाएगा क्या, ऐसा कुछ गड़बड़ हो रहा है। Six x minus three y ही था, हाँ six x minus three y, तो छः गुणे माइनस सत्रह बटे छः, छः छः से कट जाएगा, माइनस सत्रह बचेगा, माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस। एक्चुअली ये क्या है, माइनस दस है, तो सत्ता इधर सत्रह जाएगा, इधर क्या आएगा दस आएगा, तो यहाँ पर सात बचेगा, है ना, इधर माइनस का दस है, तो ये क्या होगा प्लस का सत्रह माइनस का दस, यानी कि प्लस का क्या बचेगा सात बचेगा, और यहाँ पे माइनस का तीन आ जाएगा तो माइनस सात बटे तीन आएगा, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा ए, क्या हो जाएगा माइनस सत्रह बटे छः और माइनस सात बटे तीन आएगा। ध्यान दीजिएगा तीन नीचे आएगा, कुछ बच्चे गलती कर दिए, देखो जैसे जिस बच्चे का पेपर होगा उसने सात नीचे कर दिया जबकि ए विकल्प सही होगा, तो ये आपको गलत नहीं करना है, गलत नहीं किए होगे मेरे ख्याल से आप लोग इस बात को समझ पाए होगे, ए विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है कि दो संख्याओं का योग चौबीस है, गुणनफल एक सौ तैंतालीस है, तो क्या होगी वो संख्या है। सिंपल सी बात है, अगर गुणनफल एक सौ तैंतालीस है तो ये तो ग्यारह गुणे बारह, और कोई गुणनफल पॉसिबल ही नहीं है एक सौ तैंतालीस को, ठीक है ना, तो ग्यारह गुणे बारह हो जाएगा और योग जोड़ोगे तो कितना आएगा, हाँ सॉरी तेरह, ग्यारह गुणे तेरह, दोनों प्राइम नंबर, बारह थोड़ी, ये क्या हो जाएगा ग्यारह गुणे तेरह हो जाएगा, और ग्यारह गुणे तेरह करोगे तो एक सौ तैंतालीस आ जाएगा, जोड़ोगे तो चौबीस आ जाएगा, यानी ग्यारह और तेरह होगा, तो विकल्प डी सही हो जाएगा। इसे देख लेते हैं, हाँ ये वाला प्रश्न, इसको तो मैंने कई बार आपका करवाया है कि अगर कोई चीज इस फॉर्म में होता है, किस फॉर्म में, ये सेम एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन ही मैंने आपको करवाया था, इस फॉर्म में होगा तो ये आंसर तो आपको रटा होना चाहिए था, है ना, ये हूबहू क्वेश्चन आ गया है। इसे चार और तीन के फॉर्म में तोड़ेंगे, बड़ा वाला उत्तर होता है, यानी चार सही होगा। अच्छा अच्छी बात ये थी कि इसने तीन विकल्प में नहीं दिया, बच्चा कंफ्यूज, अगर तीन भी होता तो कंफ्यूज होता, चार ही दिया था तो सी विकल्प एकदम सही हो जाएगा। छाछठ देख लेते हैं, यदि किसी एपी के एन पदों का योग three n square plus eight n है तो इसका एनवा पद क्या है। बोल रहा है कि इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये भी क्वेश्चन गलत है, कैसे गलत है दिखाता हूं। एस एन बराबर दिया है कि कोई एपी है, एपी के एन पद का जो योग है, इसका जो सम है, इसका जो सम है वो एस एन बराबर दिया हुआ है three n square plus eight n, और पूछ रहा है ए एन क्या होता है। तो ए एन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ए एन बराबर जो होता है वो S n minus S n minus one होता है। मतलब इस वाले इक्वेशन में एन को एन माइनस वन से रिप्लेस कर दिया जाए तो एस एन माइनस वन जो होगा वो कितना आएगा, three into n minus one का स्क्वायर हो जाएगा plus eight into n minus one हो जाएगा। इसे सॉल्व कर लेते हैं तो थ्री हो जाएगा, ये एन स्क्वायर हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा, माइनस का टू एन हो जाएगा और plus eight n minus eight हो जाएगा। इसे तीन को अंदर ले लो तो तीन एन स्क्वायर प्लस तीन माइनस का सिक्स एन प्लस का एट एन माइनस का आठ हो जाएगा। अभी इसे फिर से सॉल्व करो तो ये थ्री एन स्क्वायर है ना, minus six n plus eight n plus का टू एन और माइनस का आठ प्लस का तीन माइनस का पांच बचेगा, यानी कि जो एस एन माइनस वन होगा वो इतना होगा, और जो एस एन दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, एस एन दिया हुआ है three n square plus eight n, three n square plus eight n दिया हुआ है। अभी इसमें से इसे माइनस करेंगे तो ये ये कट जाएगा, एट एन में से टू एन जाएगा तो सिक्स एन बचेगा और माइनस का प्लस कर देगा। आप ऐसे समझो ये एट एन माइनस टू एन प्लस का फाइव हो जाएगा, यानी उत्तर आएगा सिक्स एन प्लस फाइव। क्या आएगा, सिक्स एन प्लस फाइव। जबकि किसी भी विकल्प में सिक्स एन प्लस फाइव नहीं दिया था, सिक्स एन माइनस फाइव दिया था, जो कि सरासर गलत है। वो शायद सॉल्व नहीं कर पाया या क्या नहीं कर पाया, इस विकल्प को सही माना होगा। कुछ बच्चे सी लगा भी आए होंगे, लेकिन इसे आप क्लेम कर सकते हो, ये फ्री का उत्तर है। एक क्वेश्चन आपके सिलेबस से बाहर आया लेकिन वो गलत हो गया तो आपका फ्री का नंबर है, इसका आप क्लेम कर देना। प्रश्न संख्या छाछठ है, ध्यान दीजिएगा, एपीजीपी वाला। प्रश्न संख्या सड़सठ देखते हैं, निम्नलिखित में से किस समीकरण में दो भिन्न वास्तविक मूल हैं। Which of the following equation has two distinct roots. तो डिस्टिंक्ट रूट होने के लिए जो d होता है वो ग्रेटर देन जीरो होता है। d क्या होता है, b square minus four a c. तो b square ये ए बी सी उसके कोफिशिएंट होते हैं। पहला केवल विकल्प ए होगा क्योंकि यहाँ पे एक स्क्वायर एक होगा और माइनस लगाए तो प्लस कर देगा, इक्कीस आएगा, इक्कीस एक से बड़ा होगा, यानी केवल इसमें डिस्टिंक्ट रूट मिलेंगे और रियल रूट मिलेंगे, बाकी सब में क्या होगा, माइनस है तो इमेजिनरी रूट मिल सकते हैं या फिर आपको क्या इरेशनल रूट मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अड़सठ को देख लेते हैं कि एक एपी में यदि डी बराबर माइनस छः, एन बराबर नौ, ए एन बराबर आठ है तो ए क्या है। तो आप सभी जानते हो कि जो ए एन होता है, जो ए एन होता है, ए एन बराबर a plus n minus one into d होता है। सब कुछ दिया हुआ है, ए एन बराबर कितना दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है, ए आपको पता करना है, एन कितना दिया हुआ है, नौ दिया है, तो नौ माइनस एक हो जाएगा, और डी कितना दिया हुआ है, डी आपका माइनस का छः दिया हुआ है, माइनस का छः दिया हुआ है। सॉल्व कर लो, ये आठ बराबर ए प्लस ये आठ हो जाएगा, आठ गुणे माइनस का छः, आठ छः अड़तालीस माइनस अड़तालीस इधर आएगा तो आठ में जुड़ जाएगा, आठ प्लस अड़तालीस बराबर ए हो जाएगा, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। तो छप्पन जिसने लगाया है सी विकल्प उसका सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं प्रश्न संख्या उनहत्तर देख लो, बोल रहा है एपी है और एपी में पद क्या दे दिया है, ये मिसिंग दे दिया है, फिर पंद्रह दे दिया है, फिर ये मिसिंग दे दिया है, फिर ये पांच दे दिया है। आप देख पा रहे हो पंद्रह से पांच मतलब डिक्रीजिंग एपी है, मतलब कि जो डी होगा वो माइनस में होगा। अब देखो पहला और दूसरा टर्म पूछ रहा है, तो जाहिर सी बात है अगर डी माइनस में है तो पहला टर्म क्या होगा, अगर ये ए है ये बी है तो ए ग्रेटर देन बी होगा क्योंकि घटता हुआ क्रम है। ए ग्रेटर देन बी कहाँ कहाँ है, ए ग्रेटर देन बी यहाँ पे है, ए ग्रेटर देन बी यहाँ पे है, बाकी क्या है, बाकी आपका छोटा है, तो सी और डी तो वैसे कट गया। अब विकल्प से चुन लो बीस दस और ग्यारह नौ, अगर यहाँ पे ग्यारह होगा तो फिर बढ़ जाएगा, जबकि कॉन्टिन्यूअस कम होना चाहिए, एपी है तो ये भी नहीं होगा, तो फिर क्या हो जाएगा, ए विकल्प आपका सही हो जाएगा। देख लो ये बीस हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा, ये दस हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, सभी में पाँच का क्या आ जाएगा, अंतर आ जाएगा, और यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो उनहत्तर का ए विकल्प क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसमें देखो यदि त्रिभुज एबीसी में एंगल सी बराबर नब्बे डिग्री है, साइन थीटा बराबर तीन बटे पाँच है, तो कॉसेक थीटा क्या होगा। कुछ नहीं करना है, जब आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो सिंपल सी बात है कि क्या होगा, कॉसेक थीटा बराबर वन अपॉन साइन थीटा, और साइन थीटा की वैल्यू क्या दिया हुआ है तीन बटे पाँच, तो ये पाँच क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, यानी कि क्या आ जाएगा पाँच बटे तीन आपका उत्तर आ जाएगा। क्या हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा, पाँच बटे तीन उत्तर आ जाएगा। इकहत्तर को देख लें, tan thirty plus cot sixty minus tan sixty plus cot thirty किसके बराबर है, तो विकल्प में रख लो one upon root three, cot sixty की भी value one upon root three और माइनस में है, ठीक है, माइनस में अगर माइनस करते हैं तो टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री, और कॉट थर्टी की वैल्यू भी रूट थ्री, यानी कि ये टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, माइनस का क्या हो जाएगा, टू रूट थ्री हो जाएगा, यानी कि टू माइनस सिक्स हो जाएगा अपॉन रूट थ्री, यानी minus four upon root three आपका उत्तर आ जाएगा। तो डी विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पेपर बहुत आसान था, देखा जाए तीन ही चार टॉपिक से पूछा था, लेकिन बहुत आसान था, भले ही ऑफ टॉपिक था बट डुएबल था, है ना। पेपर मेंस लेवल का नहीं था, मैं साफ साफ बोल रहा हूँ। और कट ऑफ निश्चित रूप से हाई जानी है। मैथ वाले बच्चे, जो वनडे लेवल वाले बच्चे, बहुत दमदार पेपर किए होंगे, मुझे पता है, है ना। थोड़ा जो जीएस सिविल वाले बच्चे हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किलाहट रही होगी, क्योंकि एडवांस मैथ भी पूछ लिया, जनरली वो पढ़ते भी हैं तो अरिथमेटिक पढ़ते हैं, तो ये सब समस्या आई होगी। एपीजीपी याद नहीं रह जाता है, ट्रिग्नोमेट्री याद नहीं रह जाता है, आपका जो ज्योमेट्री होता है याद नहीं रह जाता है, मेंसुरेशन वो फिर भी कर ले जाएंगे, तो उनके लिए खासा समस्या आई होगी। बट जो वनडे वाले बच्चे हैं, समझ लो कि आपको फ्री में ही आपको पीसीएस अधिकारी बनने का मौका मिल गया है, तो आज ही चिल करो आप लोग और मस्ती से आप लोग आगे बढ़ो। तो एक सौ सत्ताईस, एक सौ तैंतीस, एक सौ उनतालीस, एक सौ पैंतालीस के लिए पहला पद और सामान्य क्या है, तो पहला, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता है मेरे ख्याल से। एक सौ सत्ताईस ही पहला पद हो जाएगा और माइनस कर लो तो माइनस प्लस का छह हो जाएगा, एक सौ सत्ताईस और प्लस का छह यानी कि डी विकल्प आपका सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ, इसे देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तिहत्तर बोला है ए बी वृत्त की एक जीवा है और ए ओ सी उसका व्यास है। अभी एक कॉमन पॉइंट है तो हम इसे बनाते हैं। ये क्या है, एक वृत्त है और बोल रहा है कि ए बी जो है जीवा है और ए ओ सी उसका क्या है, यहाँ पे सेंटर है, तो ये उसका क्या है, डायमीटर है, और और ये उसका क्या है, उसका जीवा है यानी कि कॉर्ड है। तो ये ए है, ये बी है, ये सी है। अभी हम क्या करते हैं, कंस्ट्रक्शन करते हैं, इसे यहाँ से मिला दो, इसे यहाँ से मिला दो, मिला दोगे तो बोला है ए सी बी बराबर पैंसठ है, ए सी बी बराबर पैंसठ है, इसे सी मानते हैं वरना गड़बड़ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हाँ, ये सी है, ये बी है, ये क्या हो जाएगा, ये पैंसठ दिया है और आप जानते हो कि अगर किसी डायमीटर पे एंगल बनेगा तो ये नब्बे डिग्री बनेगा, ये नब्बे, ये पैंसठ, नौ छः पंद्रह, एक सौ पचपन, यानी ये कितना होगा, ये पच्चीस होगा, आपको पता होना चाहिए। अब बोल रहा है कि ए टी बिंदु ए पर वृत्त की स्पर्श रेखा है, यानी यहाँ पे क्या है, एक जो टी है, है ना, एक टी है जो टेंजेंट है। बोल रहा है कि बी ए टी क्या होगा, मतलब आपसे कौन सी एंगल पूछ रहा है, आपसे ये वाला एंगल पूछ रहा है। तो सिंपल सी बात है, जो टेंजेंट होता है और उसका जो रेडियस होता है नब्बे डिग्री, यानी ये कोण नब्बे डिग्री बनेगा, ये नब्बे बनेगा तो नब्बे माइनस पच्चीस कितना हो जाएगा, फिर से पैंसठ ही हो जाएगा। और वैसे भी बाहर वाला कोण आंतरिक कोण के बराबर होता है, यानी कि पैंसठ ही आएगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सी विकल्प एकदम सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, सी विकल्प पैंसठ आपका सही हो जाएगा तिहत्तर का। आगे देख लेते हैं, बिंदु ए माइनस चार और छह और बी माइनस चार और दो को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु कौन सा है। बहुत बार मैं टेस्ट सीरीज में ये वाला क्वेश्चन पूछा हूं, बहुत बार, मतलब कि अनंत बार पूछा हूं। माइनस चार और कॉमा छः, और बोल रहा है कि माइनस चार कॉमा दो, मध्य बिंदु बनाना है तो इसको इसको जोड़ लो, इसको इसको जोड़ लो, बटे दो कर लो, माइनस चार माइनस चार बटे दो और छः प्लस दो बटे दो, यानी कि ये माइनस आठ बटे दो, ये आठ बटे दो, यानी कि माइनस चार और चार आपका उत्तर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, डी विकल्प आपका सही हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, डी विकल्प सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देख लें, अंतिम क्वेश्चन है मैथ्स का। बोला इस आकृति में ओ केंद्र वाले एक वृत्त की स्पर्श रेखाएं सी पी और सी क्यू में है। ए आर बी वृत्त की आर, यहाँ पे देखते हैं, सिंपल सी बात है, ये दिया हुआ है फिगर आपका, इस फिगर को मैं आपको थोड़ा क्लीन बना के बताता हूँ। ये फिगर आपका दिया हुआ है, ये आपका एक सर्कल है, वृत्त है, यहाँ पे एक टेंजेंट ऐसे गया है, एक टेंजेंट आपका ऐसे गया है। ठीक है, अब वो यहाँ पे बोल रहा है कि एक टेंजेंट उसने ऐसे भी डाल दिया, कैसे डाल दिया, एक टेंजेंट ऐसे भी डाल दिया। जो भी डिनोशन है, डिनोशन हम बाद में देख लेंगे। सिंपल सी बात है, अगर ये टेंजेंट है, अगर ये टेंजेंट है, ये पॉइंट P है और ये क्या है, ये C है, और ये पॉइंट कौन सा है, ये पॉइंट Q है। तो सबसे पहली बात तो P C बराबर क्या हो जाएगा, C Q हो जाएगा। ये दोनों टेंजेंट बड़े वाले आपस में बराबर होंगे और आपस में ये टेंजेंट बराबर होंगे। यहाँ पे भी ये स्पर्श रेखा है, यहाँ पे भी स्पर्श रेखा है, तो ये और ये भी टेंजेंट बराबर होंगे। बोले इसकी पूरी जो लेंथ है वो कितनी दिया हुआ है, इसकी पूरी लेंथ दिया हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर, ये बराबर पूरा यहां से यहां तक कितना हुआ है, पंद्रह दिया हुआ है। और एक चीज उसने दिया बी सी बराबर आठ दे दिया, बी कहाँ पे है, ये बी है और ये क्या है, ये आपका ए है। अगर ये आठ है तो ये भी आठ हो जाएगा, पूरा है पंद्रह, ये है आठ, तो पंद्रह में से आठ गई, इधर वाला बचा सात, इधर वाला बचा सात, तो ये भी हो जाएगा सात, और अगर ये सात हो गया तो सब कुछ सात ही हो जाएगा। पूछ क्या रहा है, बी आर की लेंथ पूछ रहा है, मतलब ये अगर आर है तो इसकी लेंथ पूछ रहा है। अगर भाई ये पंद्रह था तो ये भी तो पंद्रह था, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी सात ही हो जाएगा। इसका उत्तर क्या आ जाएगा, सात सेंटीमीटर आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा क्या आ जाएगा, सात सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ये मैथ्स के सॉल्यूशन थे, बेहद आसान थे। मैं फिर से बता दूं, पूरे पेपर का पेपर वन पेपर वन और टू एनालिसिस कर दूं तो एक शॉर्ट में एनालिसिस आप देख लो पेपर का, और ये आगे की परीक्षाओं के लिए आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। पेपर का लेवल बिलो मॉडरेट था, बिलो मॉडरेट इसलिए बोलूंगा क्योंकि ये मेंस के लेवल का नहीं था। आप किसी आसान पेपर की बात करो, इवन इससे अच्छा पेपर PET का दिया हुआ था, मैं आपको लिटरली बोल रहा हूँ, ज्यादा बैलेंस्ड पेपर था ये, उतना बैलेंस्ड पेपर नहीं था, पेपर बहुत ही इनबैलेंस्ड था, इतना मान के चलो, है ना, बैलेंस्ड नहीं था पहली बात, बिलो मॉडरेट लेवल का था, प्लस अप टू सिलेबस नहीं था, अप टू सिलेबस नहीं था, ठीक है ना, ये गलती की आयोग ने। प्लस फिर से हमेशा उसकी आदत रही है रॉन्ग क्वेश्चन पुट करने के लिए। मैथ्स में चार से ज्यादा क्वेश्चन उसने क्या किए हैं, गलत पुट किए हैं, जहां पे बच्चों के समय गए हैं। उसके बाद क्वेश्चन भी बनाए तो तीन ही चार टॉपिक से सारे प्रश्न बना दिए। मतलब आप किसे किसे ले लो, नंबर सिस्टम को ले लो, आप ज्योमेट्री ले लो, ज्योमेट्री में भी केवल सर्कल ले लो और ट्रायंगल ले लो बस। उसके बाद वो ले लो क्या, एपीजीपी ले लो, उसके बाद आप क्या ले लो, ट्रिग्नोमेट्री ले लो, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले लो। इसके अलावा शायद किसी भी टॉपिक पे प्रश्न नहीं बना है, अरिथमेटिक बिल्कुल नहीं बना है। जबकि अरिथमेटिक के दो तीन क्वेश्चन उसने रीजनिंग में डाल दिया, रीजनिंग में उसने क्या डाल दिया, अरिथमेटिक डाल दिया। समझिएगा, पहली बात तो अरिथमेटिक डाल दिया प्लस पंद्रह क्वेश्चन डी आई का डाल दिया। डी आई कहते से मैथ का पार्ट होता है, तीन क्वेश्चन अरिथमेटिक भी डाल दिया, पच्चीस में अट्ठाईस मैथ डाल दिया, तो रीजनिंग कहाँ पूछा? तो पेपर बहुत ही इंबैलेंस था, रीजनिंग तो पूछा ही नहीं पूछा, केवल मैथ पूछ लिया। जो बच्चे रीजनिंग के भरोसे थे उनके साथ धोखा हो गया। तो मैं अब विनती ही कर सकता हूँ, बाकी कुछ नहीं कर सकता हूँ आयोग से कि कृपया ऐसे बच्चों के साथ धोखा मत करो, बेचारे बहुत मेहनत करते हैं, उसके बाद उल्टा सीधा पेपर आप दे देते हो। फिर भी चलो जो हुआ सो हुआ, हम कुछ कर नहीं सकते हैं। बाद में से मैं जान रहा हूँ कि पेपर इतना भी कठिन नहीं था, जब पेपर आसान होता है तो हमारी सारी दिक्कतें भुला जाती हैं। कट ऑफ हाई जाएगा, इसका मैं डीप एनालिसिस आपके सामने एक बार लेके आऊंगा। जो बच्चे चैनल पे नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और एक बार कट ऑफ का एनालिसिस का इंतजार जरूर करें। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।